जय श्री राम प्रेमी भक्तजनों, प्यारे भक्तों, क्या भगवान का निरंतर नाम जप अन्य सब साधनों से सर्वश्रेष्ठ है? प्यारे भक्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, और आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। तो प्रेमी भक्तजनों, भगवान का नाम जप अगर आप करते हैं तो उसका लाभ तो आपको निश्चित मिलता है। देखो, चाहे आप जाने अनजाने में भी नाम जप कर लेते हैं या निरंतर नहीं भी करते तो भी उसका लाभ मिलेगा। कोई आपको डंडे मार मार के भी भगवान का नाम जपाता है ना, तो भी उसका लाभ आपको अवश्य ही मिलता है। परंतु प्यारे भक्तों, जहाँ निरंतर आ गया फिर तो कहने ही क्या है। यानी अगर आप भगवान का नाम जप, स्मरण, ध्यान, भजन निरंतर करते हो तो निसंदेह जो भी भगवान का भजन ध्यान निरंतर करेगा नाम जप, वो नाम जप निरंतर किया हुआ सभी साधनों में सर्वश्रेष्ठ है। ये हर जगह प्रमाण के साथ सिद्ध किया गया है। गीता में भगवान ने जगह-जगह पर निरंतरता शब्द का प्रयोग किया है और जो भी भगवान का निरंतर नाम जप करते हैं, भजन ध्यान करते हैं, उनके लिए अपनी प्राप्ति सुलभ बताई है। हर जगह भगवान ने कहा है जो निरंतर मेरा भजन ध्यान करते हैं उनके लिए मेरी प्राप्ति बड़ी ही सुलभ है। कृष्ण भगवान ने अर्जुन को कहा है कि हे अर्जुन, तू हर समय मुझको याद करता हुआ ही युद्ध कर। ये नहीं कहा कि हर समय में युद्ध करता हुआ तू मुझे याद कर, क्योंकि युद्ध तो सब समय में हो नहीं सकता और भगवान का स्मरण तो हर समय हो सकता है। अब आप बोलेंगे हर समय कैसे हो सकता है? प्यारे भक्तों, निसंदेह हो सकता है, अवश्य हो सकता है। जब कृष्ण भगवान ने अर्जुन को स्वयं कह दिया कि तू मुझको निरंतर याद करते हुए युद्ध कर तो तेरी विजय निश्चित है। प्यारे भक्तों, जब युद्ध जैसा इतना बड़ा कार्य भगवान को याद करते हुए हो सकता है और उसमें विजय प्राप्त हुई है, तो हमारे तो फिर छोटे-मोटे कार्य हैं, उनको करते हुए हम किस प्रकार भगवान को याद नहीं कर सकते? निसंदेह कर सकते हैं और हमें सभी कार्यों में सफलता भी अवश्य मिलेगी। चैनल पर मैंने एक वीडियो भी डाल रखी है कि भगवान का नाम जप निरंतर कैसे हो, या तो आप वो तरीका अपना लो, चार बार का आपको ध्यान रखना है, उठ, उठत बैठत और सोवत जागत।
तो आपका निरंतर ध्यान भजन होगा। या फिर आप कोई भी कार्य करते हो, हर समय मन से उसको याद करते रहो, यानी चौबीसों घंटे दिन में उसको याद करते रहो और सोते समय उसको याद करके सो जाओ। तो जितनी देर आप सोएंगे तो फिर आपका भजन अपने आप चलेगा, आपको करना नहीं पड़ेगा, फिर भगवान आपका भजन करेंगे सोने के बाद। तो प्यारे भक्तों, खाते पीते, उठते बैठते, बात करते समय, यहाँ तक कि यज्ञ, दान, तप आदि कर्तव्य कर्म भी भगवान के स्मरण करते हुए ही होने चाहिए। यदि भगवत स्मरण के कारण इनमें से किसी प्रकार की कमी आ जाए तो कोई आपत्ति की बात नहीं है, किंतु भगवान के स्मरण में, भगवान के नाम जप में बिल्कुल भी भूल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यही सबसे सर्वश्रेष्ठ और उत्तम साधन है और इसी में मुख्य रूप से सबको तत्पर हो जाना चाहिए। एक भगवान के नाम जप या स्मरण भजन ध्यान बात एक ही है, उसको अगर आपने साध लिया, यानी उसमें आपने निरंतरता कर ली, निरंतरता से उसको कर लिया, तो बाकी साधन तो अपने आप ही सध जाएंगे। फिर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कलयुग में आपको नाम से ही उस फल की प्राप्ति हो जाएगी जो सतयुग, त्रेता, द्वापर में यज्ञ, तप, दान वगैरह से मिलती थी और हजारों सालों की तपस्या से मिलती थी। तो प्रेमी भक्तजनों, कलयुग में हमें कितना सरल और सुगम साधन मिला है कि भगवान के नाम जप से ही घर बैठे हमें हर वो चीज़ प्राप्त होगी जो हजारों सालों की तपस्या से प्राप्त होती थी। तो प्यारे भक्तों, आप एक इस नित्य निरंतर नाम जप को साध लो, फिर आपको कुछ भी साधने की ज़रूरत नहीं। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, नाम राम को अंक हैं, सब साधन हैं सून, अंक गए कछु हाथ नहीं, अंक रहे दस गुण। अर्थात भगवान राम का नाम अंक है और बाकी के सब साधन शून्य हैं। अगर शून्य के साथ आपने किसी अंक को रख दिया तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, दस गुना वैल्यू बढ़ जाती है। और अगर आपने उस अंक को हटा दिया तो शून्य की कोई वैल्यू नहीं, चाहे आप दस शून्य लगा दो, बीस शून्य लगा दो, और अगर दस शून्य हैं और अगर आगे आपने उसके एक रख दिया तो वो कितने गुना वैल्यू बढ़ जाती है। तो कहने का मतलब ये है, आप कुछ भी मत करो, अगर आप कुछ कर रहे हैं तो भी वो शून्य है राम नाम के बिना। तो अगर आप कुछ कर भी रहे हैं तो उसके साथ भी इस नाम को जोड़ दो, राम नाम को, तो आपका लाभ बढ़ जाएगा निस्संदेह प्यारे भक्तजनों। और आप निश्चिंत होके निरंतर भगवान का नाम जप करते रहें तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भगवान का नित्य निरंतर स्मरण, नाम जप अवश्य ही सभी साधनों में श्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ है। तो प्यारे भक्तों, आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।